क्या मेटल के स्टॉक्स में आने वाले दिनों में आने वाली है बड़ी रैली, और अगर ऐसा होता है तो कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके अंदर हमें सबसे ज़्यादा फायदा हो सकता है, देखेंगे आज के वीडियो में। Welcome to Investographer, मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द Investographers लिख दो। इस वीडियो के लाइक का टारगेट हम लोग रख रहे हैं 500 लाइक्स एंड इसी के साथ आपके लिए एक बहुत स्पेशल टास्क है। जैसे ही आप लाइक का बटन दबाते हो तो जैसे ही लाइक का बटन दबाने के बाद जो नंबर ऑफ लाइक्स हो जाता है, जैसे 160 लाइक्स है और आपने दबाया और 161 हो गया, तो वो 161 नंबर आपको कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना है। और ऐसे जितने भी लोग ये काम करेंगे और अगर हमारे लाइक का टारगेट आप लोग अचीव कर देते हो तो जितने भी लोगों ने अपने कमेंट सेक्शन के अंदर लाइक का नंबर लिखा होगा उन लोगों के लिए कुछ स्पेशल हो सकता है, तो ज़रूर इसको करना मत भूलिएगा, आपके लिए कुछ स्पेशल आ सकता है। ठीक है, इसी के साथ अब हम लोग अपने एनालिसिस के ऊपर आ जाते हैं। मेटल इंडेक्स को एनालाइज करेंगे, बट उससे पहले हम निफ्टी को एक बार देख लेते हैं, क्योंकि जिस तरह से निफ्टी ने हमें इस वीक में क्लोजिंग दी है, निफ्टी एक काफ़ी ज़्यादा पेनफुल हम कह सकते हैं या काफ़ी ज़्यादा डिसाइसिव पॉइंट के ऊपर आ चुका है, जहां से या तो अगर रैली कंटिन्यू होती है देन हमें शॉर्ट टर्म के अंदर अच्छा मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है, या फिर हमें फर्दर जो गिरावट हमें मार्केट में पिछले एक डेढ़ महीने से देखने को मिल रही है वो कंटिन्यू भी होती हुई दिख सकती है। तो निफ्टी की अगर हम बात करें तो ओवरऑल अगर आप पूरे के पूरे इस डाउन ट्रेंड की अगर बात करो तो अगर कोई एक, एक पर्टिकुलर लेवल सबसे इंपॉर्टेंट इस डाउन ट्रेंड के अंदर निकल करके आता है तो वो आता है 16,800 का लेवल। 16,800 के लेवल की अगर हम बात करें तो जब निफ्टी के अंदर गिरावट आ रही थी तो ऑलमोस्ट एक बार, दो बार, तीन बार काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट निफ्टी ने वहां पे बनाया था एंड फाइनली फिर तीन बार सपोर्ट लेने के बाद ही 16,800 लेवल को ये तोड़ पाया था। उसी के साथ अगर हम इसकी दूसरी इंपॉर्टेंस देखें तो 200 ईएमए जो निफ्टी की है वो भी हमें इस टाइम पे 16,800 के लेवल पे देखने को मिल रही है। तो 200 ईएमए जैसा कि आपको पता होगा किसी भी स्टॉक के लिए, किसी भी इंडेक्स के लिए एक मीडियम टू लॉन्ग टर्म जो ट्रेंड होता है उसके अंदर 200 ईएमए की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। अगर 200 ईएमए के आपके ऊपर इंडेक्स चल रहा है इसका मतलब सेफ है और आपके बहुत ज़्यादा गिरावट आने के चांसेस कम होते हैं। बट जब आपका इंडेक्स 200 ईएमए के नीचे चल रहा होता है तो वो थोड़ा सा रिस्की या थोड़ा सा डाउन ट्रेंड वाले जोन में आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो 200 ईएमए भी ऑलमोस्ट उसी जोन पे है, साथ ही साथ आपका जो मेजर सपोर्ट जोन था उस वो भी आपको यहीं पे देखने को मिल रहा है। ऑलरेडी अगर हम देखें तो जब गैप डाउन के साथ इसको ब्रेक किया गया था तो उसके बाद 3-4 दिन वहां पे कोशिश करी थी निफ्टी ने स्टेबल होने की, उसके ऊपर जाने की, बट स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन की वजह से वापस गिरता हुआ दिखा। फाइनली ये काफी स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक के साथ निफ्टी हमें ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, बट दो दिन से हमें इसी लेवल पर रिजेक्ट होता हुआ दिख रहा है, इस लेवल को क्रॉस नहीं करता हुआ दिख रहा है। तो ऐसे के अंदर मंडे का जो हमारा मोमेंटम होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि मंडे को क्या हमें इस मार्केट, अ, क्या मार्केट हमें इस लेवल के ऊपर दे, देखने को मिलता है। अगर इस लेवल के ऊपर मार्केट हमें स्टेबलाइज होता हुआ दिखता है, दो तीन दिन अगर मार्केट सस्टेन कर जाता है 16,800 के लेवल के ऊपर, देन हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में हमें एक, अ, बहुत ही क्विक, बहुत ही फास्ट रैली देखने को मिले। ऑलमोस्ट, अ, आप कह सकते हो 700, 800 या 1000 पॉइंट तक की भी रैली जिस तरह से यहाँ पे देखने को मिली वैसी एक क्विक रैली देखने को मिल सकती है। बट उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि हम ऑब्जर्व करें कि 16,800 16,800 के ऊपर मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है, किस तरीके से पोजीशंस बन रही है एंड किस तरीके से हायर लेवल पे बायर और सेलर के बीच में रिलेशनशिप चल रही है। तो ये थोड़ा सा हम ऑब्जर्व करेंगे। नेक्स्ट वीक हमारा पूरा ध्यान इसी चीज़ के ऊपर होगा कि अगर मार्केट 16,800 के ऊपर जाता है तो वहाँ कैसा बिहेवियर मार्केट का हमें देखने को मिलता है। तो लाइव सेशन से बने रहिएगा, वहाँ पे हम ये चीज़ डिस्कस करते रहेंगे। अब इसके बाद हम लोग आ जाते हैं आज के टॉपिक के ऊपर कि मेटल सेक्टर के अंदर हमें क्या चार्ट पैटर्न्स देखने को मिल रहे हैं एंड मेटल सेक्टर्स के अंदर कहाँ पे अच्छी पोजीशंस या कहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटी के चांसेस हमें देखने को मिल रहे हैं। तो बिना किसी देरी के सीधा हम लोग आ जाते हैं निफ्टी मेटल के इंडेक्स के ऊपर। निफ्टी मेटल का अगर हम चार्ट पैटर्न को ऑब्जर्व करें तो अगर आपको पता होगा तो पिछले एक साल से निफ्टी मेटल ने कोई खास रैली नहीं दी है। उससे पहले हमें काफ़ी बड़ी रैली दी थी जिसका हमने बहुत ज़्यादा फायदा उठाया था। Jswsteel, Tata Steel, इस तरह के स्टॉक्स में हमने काफ़ी फ़ायदा उठाया था जब हमने 2020 के नवंबर दिसंबर वाले जोन में Tata Steel और Jswsteel के अंदर बाइंग करी थी और काफ़ी फ़ायदा उठाया था इस रैली का। बट पिछले एक साल से अगर हम देखें तो हमें metal stocks specially steel stocks ने बिल्कुल भी परफॉर्म करके नहीं दिया है एंड ऑलमोस्ट एक साल का ये कंसोलिडेशन जोन बन रहा है जिसके अंदर दो बार हमें ब्रेकआउट देखने को मिला। एक बार यहाँ पे हमें अक्टूबर 2021 में ब्रेकआउट देखने को मिला था, बट वो जिस तरीके से ब्रेकआउट हुआ था उससे ज़्यादा स्पीड से हमें वो ब्रेकआउट फेल होता हुआ दिखा था। एंड इसीलिए हमेशा हम लोग कहते हैं कोई भी ब्रेकआउट अगर हो तो उसको सस्टेन करने का, उसका कंफर्मेशन का, उसको स्टेबलाइज होने का मौका हमें देना चाहिए। अदरवाइज अगर हम जल्दबाजी करते हैं तो हमारे फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। एंड ज़रूरी मार्केट में हमेशा ये होता है कि हम लॉसेज को लिमिट करें, प्रॉफिट्स अपने आप टाइम टू टाइम आते रहेंगे। इसी के बाद अगर हम देखें तो एक यहाँ पे हल्का सा हमें फरवरी के अंदर ब्रेकआउट देखने को मिला था जो अगेन वापस से हमें फेल होता हुआ दिखा, बट फिर थोड़ा सा रशिया यूक्रेन का भी उसके अंदर हाथ था जो हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला, क्योंकि रशिया की साइड से सप्लाई बंद हो गया था, इस वजह से कुछ स्टॉक्स में हमें बहुत सडन, बहुत क्विक रैली आती हुई दिखी। एंड फाइनली निफ्टी मेटल ने इस वाले जोन का 58, 5900 के जोन का ब्रेकआउट दिया है। एंड अब अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें तो दो चार चीज़ें हम यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं। पहली चीज़ अगर आप देखो कि पहले के ब्रेकआउट जो फेल हुए थे वहाँ पे अगर आप देखो तो आपके ईएमएस जो थे वो काफ़ी दूर थे, तो ऐसे में जब रिट्रेसमेंट आते हैं तो वो बड़े आ जाते हैं। बट अब अगर हम देखें तो यहाँ पे मार्केट हमें क्योंकि स्टेबलाइज होता हुआ दिख रहा है, पिछले एक हफ्ते से ऑलमोस्ट यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ मार्केट हमें दिखा है, तो ऐसे के अंदर हमें यहाँ पे ईएमएस जो है हमारे वो भी ऊपर आते हुए दिख रहे हैं। एंड काफ़ी बार मार्केट ने प्रूव कर दिया ऑलरेडी कि ये वाला जो जोन है 5970, 5950 अप्रॉक्सीमेटली, उसका इसने बार बार सपोर्ट लेकर के प्रूव किया है कि बायर्स इसको नीचे से बाय करने के लिए रेडी हैं। तो अब अगर देखने वाली बात क्या होगी, क्योंकि फ्राइडे को थोड़ी इसमें अजीब तरह की थोड़ी कंफ्यूजिंग कैंडल इसने बनाई है, क्योंकि हायर लेवल पे सस्टेन तो होता हुआ दिखा बट टॉप लेवल से सेलिंग भी हमें आती हुई दिख रही है। तो अब यहाँ पे हमें क्या डिसाइसिव चीज़ हो जाती है या क्या कंफर्मेशन का हमें वेट करना होगा। अगर यहाँ से metal stocks हमें ऊपर जाते हुए दिखते हैं देन काफ़ी हाई चांसेस हो सकते हैं कि मेटल के अंदर रैली हमें आती हुई दिखे। अदरवाइज अगर मेटल हमें नीचे आता हुआ दिखता है देन हो सकता है कि कुछ दिन या एक आध हफ्ता हमें और इस तरीके से कंसोलिडेशन कंटिन्यू होता हुआ दिखे एंड मार्केट को थोड़ा और समय लग सकता है जो यहाँ पे इसने स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिया था उसको एब्जॉर्ब करने में। बट अगर मार्केट 5900 के लेवल के ऊपर ही रहता है, निफ्टी मेटल अगर 5900 के ऊपर ही रहता है, तो ये एक अच्छा कंफर्मेशन होगा कि भले ही कंसोलिडेशन में थोड़ा समय लग रहा है बट मार्केट स्टेबल है एंड मार्केट के अंदर सपोर्ट अच्छा बना हुआ है एंड वो हमें अच्छा समय भी देगा थोड़ा थोड़ा क्वांटिटीज़ को अक्यूमुलेट करने के लिए अगर आगे की रैली कंटिन्यू होती है तो उसके लिए। अब बात कर लेते हैं हम लोग निफ्टी मेटल के अंदर जो मेजर स्टॉक्स हैं, टॉप 10-12 जो स्टॉक्स हैं निफ्टी मेटल के अंदर, जो मेटल के इंडिया के टॉप लीडिंग 10-12 स्टॉक्स हैं, उनके अंदर किन स्टॉक्स के अंदर हमें बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिल रही है, किन स्टॉक्स के अंदर हमें अच्छे मोमेंटम के चांसेस दिख रहे हैं, जहां पे हमें रिस्क रिवॉर्ड भी अच्छा मिल रहा हो कि अगर हमारा लॉस हो तो छोटा लॉस हो, प्रॉफिट हो तो बड़ा प्रॉफिट हो, साथ ही साथ हमें उनका ट्रेंड भी अच्छा देखने को मिल रहा हो एंड साथ ही साथ उनके अंदर हमारा पॉजिटिव आउटलुक बन रहा हो। तो ऐसे स्टॉक्स की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला जो स्टॉक इस टाइम पे, मतलब सारे स्टॉक्स हम लोग एनालाइज करेंगे एंड उसमें से जो हमें बढ़िया दिखेंगे उनको हम शॉर्टलिस्ट करेंगे एंड फिर लास्ट में हम उनको वापस से डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहला जो स्टॉक है निफ्टी मेटल के अंदर, वो पहला स्टॉक है Tata Steel. Tata Steel अगर आप लोगों को याद हो तो जब भी इस वाले सपोर्ट पे आ रहा था तब हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था कि अगर 1060, 1070 के सपोर्ट पे मिलता है तो रिस्क लेकर के जिनको बॉटम हंटिंग की स्ट्रैटेजी पसंद आती है, जो सपोर्ट पे बाय करना पसंद करते हैं, छोटी छोटी क्वांटिटीज बाय कर सकते हैं। बट ओवरऑल मार्केट का व्यू उतना ज़्यादा बुलिश था नहीं, तो हम लोग बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली वहाँ पे पोजीशन नहीं बना रहे थे। बट अब अगर रिसेंटली Tata Steel के अंदर अगर हम चार्ट पैटर्न देखें तो अगेन जैसे निफ्टी में एक इंपॉर्टेंट लेवल था, वैसे ही Tata Steel में अगर आप इस पूरे के पूरे पैटर्न के अंदर इंपॉर्टेंट लेवल्स अगर आप ढूंढने जाओगे तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल या एक ऐसा लेवल जहाँ सबसे ज़्यादा बार स्टॉक ने पलटने की कोशिश करी हो, सबसे ज़्यादा बार स्टॉक ने पाइवट मारा हो, वो आपको देखने को मिल रहा है ये वाला जोन जो कि अप्रॉक्सीमेटली आपका 1250 1260 का जोन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने एक बार स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, फिर ऊपर जाते वक्त यहाँ पे इसको थोड़ी दिक्कत आई थी, फिर नीचे आते वक्त काफ़ी बार इस वाले जोन पे सपोर्ट लिया एंड फाइनली जब तोड़ दिया तो वापस से उसके ऊपर जाने में भी इसको दो बार तीन बार हिट करना पड़ा स्टॉक स्टॉक को। फाइनली Tata Steel को अगर हम देखें तो स्ट्रॉन्ग कैंडल्स के साथ ब्रेकआउट दिया है, वॉल्यूम्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं एंड ऊपर की साइड हमें स्टेबलाइज होता हुआ दिख रहा है। अगेन फ्राइडे को जो कैंडल बनी है वो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग कैंडल बनी है, उसका रीजन मैं आपको बता देता हूँ कि थर्सडे को काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी बट फ्राइडे को हाई लेवल पे सस्टेन हमें होती हुई दिखी, बट ऊपर के लेवल से थोड़ी सेलिंग भी, थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी हमें देखने को मिली। तो चांसेस हो सकते हैं कि अगर मार्केट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है मंडे को या बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं रहता है मार्केट, तो हमें रिट्रेसमेंट थोड़ा सा इस वाले जोन में ऐसे घूमता हुआ दिख सकता है Tata Steel. बट अगर ये हमें लोअर लेवल्स पे मिलता है अप्रॉक्सीमेटली 1260 1270 ऐसे वाले जोन पे, तो वो एक काफ़ी लो रिस्क एरिया हो जाएगा छोटी छोटी इनिशियल 15 20 30% क्वांटिटीज एडअप करने के लिए। स्टॉप लॉस जो हम रख सकते हैं अगर शॉर्ट टर्म व्यू से हम लोग आ रहे हैं इसके अंदर, तो अप्रॉक्सीमेटली 1235 1240 के जोन के अराउंड हम अपना स्टॉप लॉस रखने के लिए देख सकते हैं, क्योंकि अगर वो वाला जोन ब्रेक हुआ देन काफ़ी हाई चांस हो जाएंगे कि स्टॉक हमें 200 EMA यानी 1150 या फिर सीधा 1060 70 तक भी जाता हुआ दिख सकता है। तो वहाँ तक फिर वेट करने का कोई फ़ायदा रहेगा नहीं, तो सिंपली हम अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रख सकते हैं। वैसे भी मार्केट थोड़ा हाई रिस्क एनवायरनमेंट में चल रहा है, तो ऐसे में आप अपने लॉसेस को प्रोटेक्ट करना ज़रूरी हो जाता है। तो Tata Steel का चार्ट पैटर्न बढ़िया है।
देखने वाली बात होगी मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे वाले जोन में किस जोन के अंदर हमें ये ट्रेड होता हुआ दिखता है। अगर लोअर लेवल्स पे आता है देन मैं कहूँगा थोड़ा सा रिस्क लेकर के ट्वेंटी थर्टी परसेंट पोजीशंस बनाई जा सकती है, बट बाकी की पोजीशन हम तभी बनाएंगे जब हमें ये ऊपर जाता हुआ दिखेगा, जब मोमेंटम इसमें आता हुआ दिखेगा। बट इनिशियल पोजीशन बनाने के लिए ट्वेल्व सिक्सटी ट्वेल्व सेवेंटी का जोन अच्छा होगा, कम रिस्क होगा, दो तीन परसेंट का ही आपका मैक्सिमम उसमें रिस्क रहेगा अगर आप सही तरीके से रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करोगे। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं अगले स्टॉक के ऊपर, Jswsteel का। Jswsteel अगर मैं देखूं तो एज सच मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा है। ओवरऑल अगर आप देखो तो सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम मुझे पर्सनली किसी भी चार्ट के अंदर जो चीज़ मुझे नहीं पसंद आती वो होती है कि चार्ट के अंदर बहुत ज़्यादा खिचड़ी या बहुत ज़्यादा कंजेशन नहीं होना चाहिए। अगर आप इस वाले जोन में Jswsteel के अंदर देखो तो बहुत ज़्यादा खिचड़ी, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन, बहुत ज़्यादा नॉइज़, बहुत ज़्यादा आर्बिट्ररी मूवमेंट आपको देखने को मिल रहे हैं। तो पर्टिकुलरली मुझे ऐसा मेरा मानना है, अब ये होता है नहीं होता मुझे नहीं पता, बट मेरा मानना ऐसा है कि जब इतना ज़्यादा कंजेशन, इतनी ज़्यादा खिचड़ी अगर किसी स्टॉक में होती है तो ऐसे के अंदर स्टॉक ब्रेकआउट दे सकता है। डेफिनेटली मार्केट में कुछ भी हो सकता है, बट ऐसे में ब्रेकआउट होने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, मोमेंटम बनने के चांसेस कम हो जाते हैं। हो सकता है स्टॉक थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर जाए, फिर इसमें सेलिंग आ जाए, फिर थोड़ा ऊपर जाए, फिर सेलिंग आ जाए। तो ऐसे में बड़े मूवमेंट आपको मिलने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं जब तक आपका चार्ट क्लीन नहीं होता, जब तक चार्ट आपका ओपन नहीं होता। ये बहुत ज़्यादा रिस्ट्रेनिंग हो जाता है। हर पाँच पाँच दस दस रुपये पे आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलते हैं ऐसे जोन के अंदर, तो ये थोड़ा सा रिस्ट्रेनिंग हो जाता है, थोड़ी सा इशू क्रिएट होता है। एंड मुझे पर्सनली लगता है कि शायद वही एक मेजर रीज़न रहा होगा कि बाकी metal stocks ने इतनी अच्छी रैली दी, but Jswsteel as such कोई खास मोमेंटम जनरेट नहीं कर पाया। वो एक काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम Jswsteel के अंदर हो सकता है। तो मैं पर्सनली, क्योंकि दूसरे अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो मैं पर्सनली Jswsteel के ऊपर ज़्यादा फोकस करना पसंद नहीं करूँगा। अगर आपको फिर भी देखना है तो एक मेजर लेवल जो इसके अंदर होगा 700 का लेवल होगा। अगर उसके ऊपर आ जाता है ये फाइनली, तो फिर उसके बाद आपको क्लीन ओपन स्पेस यहाँ पे देखने को मिलेगी, जहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है। तो 700 के ऊपर अगर एक अच्छे स्टॉप लॉस, एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ मिलता है तो वहाँ पे हम कंसिडर कर सकते हैं, बट 700 से पहले मुझे लगता है काफ़ी दिक्कत इसको आ सकती है। अगले स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं निफ्टी मेटल के Hindalco. Hindalco की अगर हम बात करें तो अगर आपको याद हो तो एल्यूमिनियम स्टॉक्स ऑलरेडी पिछले तीन चार महीने से हम चैनल पे काफ़ी डिस्कस कर रहे हैं, चाहे Hindalco हो, नेशनल एल्यूमिनियम हो या Vedanta हो, सबके अंदर चार्ट पैटर्न्स अच्छे बन रहे हैं। एंड एल्यूमिनियम की अगर आप एक पैटर्न ऑब्जर्व करो जो मैंने ओवर द ईयर्स ट्रेडिंग में ऑब्जर्व किया है कि एल्यूमिनियम के जो स्टॉक्स होते हैं Hindalco, नेशनल एल्यूमिनियम, Vedanta, ये तीन मेजर स्टॉक्स हैं एल्यूमिनियम के, तो इनके अंदर जब भी एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आता है, इनके अंदर रिट्रेसमेंट कई बार बहुत क्विक हमें आता हुआ दिखता है और अच्छा खासा रिट्रेसमेंट आता हुआ दिखता है। तो जनरली इनका जो ट्रेंड होता है ना वो मोस्टली आपको एक लोअर लेवल पर ट्रेंड लाइंस बनती हुई दिखती है। ये आपको Vedanta में भी दिखेगी, आपको नेशनल एल्यूमिनियम में भी दिखेगी एंड Hindalco में भी हम लोग देख ही रहे हैं। तो इनके अंदर काफ़ी बार चांस होता है कि ये बार बार सडन मूवमेंट, सडनली एकदम से तेज़ गिरावट के साथ उस ट्रेंड लाइन पे आ जाते हैं और वहाँ से वापस से मोमेंटम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो Hindalco ने वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छी जनरेट करी है। अगर ओवरऑल मैं एक मीडियम टर्म के पैटर्न की बात करूँ तो आपको एक कप एंड हैंडल पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, जो एक बेसिकली राउंडिंग बॉटम बनाया, उसके बाद एक रिट्रेसमेंट लिया एंड फाइनली स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट दिया है। तो ये जो पैटर्न है काफ़ी बढ़िया पैटर्न होता है, बट इसके अंदर अगेन जो बाकी के metal stocks में भी हमें देखने को मिल रहा है कि थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि क्या मोमेंटम कंटिन्यू होगा या थोड़ा और समय इनको कूल डाउन में लग सकता है। अगर कूल डाउन में थोड़ा और समय लगता है metal stocks को, निफ्टी मेटल को, देन Hindalco हमें रिट्रेस होकर के ट्रेंड लाइन के सपोर्ट तक आता हुआ दिख सकता है। तो पर्सनली एल्यूमिनियम स्टॉक्स को मैं बिल्कुल ऑब्जर्व करना पसंद करूंगा, Hindalco, नेशनल एल्यूमिनियम, Vedanta तीनों को, और तीनों में से जो भी एक अच्छा रिट्रेसमेंट देता है, जो भी एक अच्छे सपोर्ट जोन पे आता है, उनके अंदर मैं ज़रूर पिक करने की कोशिश करूंगा। रही बात जो यहाँ पे कप एंड हैंडल पैटर्न हमें बनता हुआ दिख रहा है, तो कप एंड हैंडल की अगर हम थियोरेटिकली जो बुकिश targets होते हैं उसके हिसाब से अगर हम चलें तो यहाँ से हमें ये टारगेट ऑलमोस्ट 690 के लेवल्स तक का देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में अगर हमें Hindalco लोअर लेवल्स पे थोड़ा 540, 550 के जोन पे मिलता है तो वहाँ पे हम थोड़ा अपना स्टॉप लॉस बड़ा रख सकते हैं ताकि हमारा प्रॉफिट मिस ना हो। 500 तक रख सकते हैं अपना स्टॉप लॉस और अप्रॉक्सीमेटली 530, 540 के जोन में इसको बाय करने के लिए देख सकते हैं। फॉर targets ऑफ, पहला टारगेट हमारा 620 का रहेगा अगर हम यहाँ कहीं बाय करते हैं, एंड सेकंड टारगेट 690 के लिए हम लोग एम कर सकते हैं। Hindalco के बाद हम लोग आ जाते हैं जो अगला स्टॉक है निफ्टी मेटल के अंदर, अदानी एंटरप्राइजेस। अदानी एंटरप्राइजेस का ओवरऑल अगर मैं चार्ट देखूं तो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा है। ट्रेंड इसमें स्ट्रॉन्ग था लास्ट ईयर तक, बट जब से फिर अदानी ग्रुप का मोमेंटम खत्म हुआ है तब से ओवरऑल कोई खास हमें यहाँ पे ट्रेंड ट्रेंड देखने को मिल नहीं रहा है। ओवरऑल हमें एक रेंज के अंदर ही घूमता हुआ दिख रहा है। तो अगर कोई इंटरेस्टेड है अदानी के अंदर तो बेसिकली आप इसमें क्या कर सकते हो कि अगर कोई भी अच्छा डिप आए अदानी के अंदर और ये अप्रॉक्सीमेटली आपको 1550 एक राउंड फिगर में 1550 के आसपास या 1560 70 के आसपास मिलता है, वहाँ पे आप थोड़ा सा बाय करो। राउंड फिगर में 1500 के आसपास आप अपना स्टॉप लॉस रखो और फिर जब वो एक अच्छा बाउंस बैक दे, जैसे यहाँ पे दिया, जैसे यहाँ दिया, जैसे यहाँ पे दिया, जैसे यहाँ यहाँ दिया, फिर आप वहाँ पे प्रॉफिट अपना बुक कर लो। बट अदरवाइज ओवरऑल अगर मैं अप ट्रेंड की बात करूँ तो एज सच कोई ट्रेंड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं दिख रहा है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं दिख रहा है। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं Vedanta के ऊपर। तो अभी तक जो हम लोगों को चार्ट पसंद आए हैं, पहला है Tata Steel, दूसरा है Hindalco. अब हम लोग आ जाते हैं Vedanta की तरफ। Vedanta को अगर हम लोग ऑब्जर्व करें तो आप देख सकते हो क्लियरली सिमिलर टू आपको Hindalco चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा। जैसा कि मैं बोल ही रहा था कि ये ट्रेंड लाइंस को काफ़ी ज़्यादा फॉलो करते हैं एल्यूमिनियम स्टॉक्स, जो मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस में ऑब्जर्व किया है। Vedanta की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एक बहुत सुंदर पैटर्न देखने को मिलेगा जिसको हम सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बोलते हैं। बेसिकली एक ट्रायंगल टाइप यहाँ पे बनाया, फिर ब्रेकआउट दिया, पुल बैक लिया एंड एक अच्छी रैली हमें यहाँ पे देखने को मिली है। अगर ये यहाँ से रिट्रेसमेंट कंटिन्यू करता है देन मोस्टली चांसेस हो सकते हैं कि राउंड फिगर में 350 के आसपास तक हमें आता हुआ दिखे। तो थोड़ा सा ऑब्जर्व करना अच्छा होगा अगर 350 के आसपास हमें कहीं पे देखने को मिलता है एंड वहाँ से अगर हमें ऊपर की साइड जाना स्टार्ट होता हुआ दिखता है देन हम एक छोटा सा 335 के अराउंड SL लगा करके Vedanta को देख सकते हैं। ठीक है, ओवरऑल अगर मैं वॉल्यूम्स की बात करूँ तो जिस तरीके से हमें Hindalco में वॉल्यूम्स आती हुई दिखी है उस तरीके से Vedanta में हमें कोई मेजर वॉल्यूम्स आती हुई नहीं दिख रही है। तो पर्सनली अगर दोनों हमें अच्छे लेवल पे मिलते हैं तो पहली प्रेफरेंस हम Hindalco को दे सकते हैं कंपेयर टू Vedanta. और Vedanta के अगर अंदर हम ऑब्जर्व करें तो थोड़ा सा यहाँ पे जो सपोर्ट भी है वो उतने क्लियर सपोर्ट नहीं है जितने Hindalco के अंदर है। तो अगर इसमें कोई बड़ी गिरावट आती है तो हमें गिरते गिरते यहाँ तक भी जाता हुआ दिख सकता है, जो कि इसकी एक मेजर ट्रेंड लाइन है। अगर हम वहीं पे Hindalco को देखें तो Hindalco का ओवरऑल ट्रेंड थोड़ा ज़्यादा क्लियर है, थोड़ा चार्ट भी ज़्यादा क्लीन है। तो पर्सनली मुझे थोड़े ज़्यादा क्लीन, थोड़े ज़्यादा साफ और जिनमें क्लैरिटी होती है वैसे चार्ट ज़्यादा पसंद आते हैं। इसके बाद Vedanta के बाद हम लोग आ जाते हैं जो अगला स्टॉक है निफ्टी मेटल के अंदर, कोल इंडिया। कोल इंडिया की अगर हम बात करें तो कोल इंडिया ओवरऑल क्योंकि लॉन्ग टर्म में एक डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक है तो हम लोग इसको कभी भी ज़्यादा प्रेफरेंस या ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। बट ये काफ़ी बार मैंने चैनल के ऊपर इसके अंदर एक पैटर्न ऑब्जर्व किया था जो मैंने आपके साथ काफ़ी बार शेयर कर रखा है। लास्ट टाइम दिसंबर में मैंने रिकमेंड भी किया था कि इसके अंदर जिनको ट्रेड लेना है ले सकते हैं, कि एक इसकी काफ़ी मेजर ट्रेंड लाइन है जो कोविड क्रैश से चली आ रही है। एंड जब भी वो वहाँ पे सपोर्ट लेता है वहाँ से फिर एक क्विक और स्ट्रॉन्ग रैली हमें देता हुआ दिखता है। तो जब ये दिसंबर एंड के आसपास जब मार्केट में गिरावट हुई थी वहाँ पे जब ये इस पे आया था तो मैंने सजेस्ट भी किया था कि एक छोटा सा स्टॉप लॉस बनता है, वहाँ पे इसमें बाइंग कर सकते हो। एंड क्योंकि मार्केट हमें वीक होता हुआ दिख रहा था तो यहाँ पे मैंने पर्सनली इसमें से एग्जिट लिया था 165 के आसपास। हालांकि उसके बाद इसने काफ़ी स्ट्रॉन्ग रैली दी, बट क्योंकि मार्केट के अंदर वीकनेस थी तो मैं पर्सनली ट्रेड नहीं ले रहा था फेब्रवरी मिड से लेकर अभी तक, तो मैंने वहाँ पे अवॉइड किया और यहाँ पे अपना एग्जिट ले लिया था। बट अदरवाइज अगर आप कोल इंडिया को देखो तो ये पैटर्न काफ़ी ब्यूटीफुली इसमें चलता रहता है। तो अगर वापस कभी आपको इस ट्रेंड लाइन पे आता हुआ दिखे, फॉर एग्जांपल 155 के लेवल या 160 के आसपास, तो आप इसके अंदर एक ट्रेड लेने के लिए देख सकते हो। उस टाइम पे हम इसको डिस्कस भी कर लेंगे। अगले स्टॉक की तरफ आ जाते हैं, SAIL, steel authority of India. Overall trend बहुत ज़्यादा खराब है, सिमिलर टू Jswsteel ही कुछ हमें देखने को मिल रहा है कि बहुत ज़्यादा खिचड़ी यहाँ पे, बहुत ज़्यादा कंजेशन यहाँ पे हो चुका है। तो ऐसे के अंदर आपकी एक स्ट्रॉन्ग रैली या एक बड़ा मूव आने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, थोड़ी दिक्कत आती है। तो जब तक ये क्लियरली 105, 106 के जोन के ऊपर नहीं आता उससे पहले इसमें कोई भी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं nmdc के ऊपर। nmdc का अगर हम चार्ट पैटर्न देखें तो एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न यहाँ पे हमें अच्छा बनता हुआ दिख रहा है। वॉल्यूम्स एज सच बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है जितनी यहाँ पे थी। एज सच कोई रिवाइवल के अंदर हमें बहुत ज़्यादा वॉल्यूम्स आती हुई नहीं दिख रही है। अभी भी अगर हम ध्यान से देखें तो वॉल्यूम्स हमें एक डिक्रीजिंग पैटर्न के अंदर ही देखने को मिल रही है। तो वॉल्यूम्स ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा वॉल्यूम इंटरेस्ट हमें इसमें स्टॉक में आता हुआ दिख रहा है। एंड ओवरऑल अगर मैं इसमें बात करूँ तो जो मेजर रेजिस्टेंस स्टॉक के अंदर हमें निकलता हुआ दिखता है वो आता है हमारा 160, 161 के लेवल का। अगर इसका कोई बढ़िया ब्रेकआउट होता है देन हम लोग nmdc को देख सकते हैं ट्रेड लेने के लिए। बट अगेन मैं थोड़ा कम प्रेफर करूँगा कि इसमें, क्योंकि इसमें छोटे छोटे लेवल पर रेजिस्टेंस है, जैसे 160 क्रॉस होते ही आपका 166 पर रेजिस्टेंस आ जाएगा, वो क्रॉस होते ही आपका 170 पर रेजिस्टेंस आ जाएगा, वो क्रॉस होते ही आपका 176 पर रेजिस्टेंस आ जाएगा। तो बहुत दो दो चार चार रुपये पर रेजिस्टेंस है। तो पर्सनली मैं ऐसे स्टॉक में प्रेफर नहीं करता। मैं प्रेफर करता हूँ कि एक क्लीन रैली देने के चांसेस ज़्यादा हों। तो अगर स्टॉक जिस तरह से इसने यहाँ पे रैली दी थी उस तरह की रैली यहाँ पे बहुत मुश्किल हो जाती है। यहाँ पे मोस्टली चांसेस होते हैं कि आपका धीरे धीरे ऐसे घिसट घिसट के स्टॉक चलता रहे, जो कि मैं थोड़ा पर्सनली कम प्रेफर करूँगा।
और अगर मार्केट में दूसरी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ होगी तो इसको मैं प्रेफरेंस उतनी ज़्यादा नहीं दूंगा। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं अगले स्टॉक के ऊपर, jindal steel एंड पावर। इसने ऑलरेडी एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम दे दिया है, तो ऐसे में आपका रिस्क थोड़ा ज़्यादा हो जाता है अगर करंट लेवल पे बाय किया जाए। बट अगर jindal steel एंड पावर हमें लोअर लेवल्स पे यानी 445, 450 के लेवल्स पे आता हुआ दिखता है तो वो एक ठीक ठाक अपॉर्चुनिटी शायद हमें वहाँ पे मिल सकती है, तो वो हम तब उसको वहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं। अदरवाइज अभी जितने ज़्यादा ये ऑलरेडी मोमेंटम पिछले दस बारह दिनों में दे चुका है, तो ऐसे में अगर ये नीचे आएगा तो फिर हमारा लॉस होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। metal stocks में आ, मैं विद एक्सपीरियंस आपको ये सजेस्ट करना पसंद करूँगा कि metal stocks को चाहे कितना भी अच्छा आपको दिख रहा हो, कभी भी बड़े रिस्क के साथ बाय मत करो, क्योंकि metal stocks बहुत क्विकली गिरने की क्षमता रखते हैं और जब भी उनमें गिरावट आती है बहुत क्विकली आती है। आप jindal steel एंड पावर में ही देख सकते हो कि अच्छा मोमेंटम चल रहा था ऑलमोस्ट, आप देखो जैसा यहाँ पे हुआ कि एक अच्छी रैली दी, फिर रुका, फिर एक अच्छी रैली दी, जैसा यहाँ पे हुआ है अच्छी रैली रुका रैली दी, तो यहाँ पे आकर के ऑलमोस्ट सब लोग काफ़ी ज़्यादा बुलिश हो जाते हैं कि स्टॉक बहुत बढ़िया है। बट फिर जब ये गिरते हैं तो बहुत स्पीड से गिरते हैं। यहाँ पे आप देखो बहुत स्पीड से गैप डाउन के साथ गिर गया, गैप डाउन के साथ गिरेगा तो आप स्टॉप लॉस भी अपना बैलेंस नहीं कर पाओगे। यहाँ पे आप देखो सिमिलर पैटर्न, भागा थोड़ा रुका फिर भागा और फिर इतनी स्पीड से नीचे आया कि आपको संभलने का मौका नहीं दिया। तो जनरली metal stocks में कभी भी इसीलिए बहुत ज़्यादा मोमेंटम के बाद नहीं लेना है। हमेशा कोई भी स्टॉक जो होता है वो generally momentum pause momentum pause momentum इस तरीके से वर्क करता है। तो जब भी ये पॉज वाला एरिया आता है वहाँ पे स्टॉक्स को बाय करने का अच्छा समय होता है, ना कि यहाँ पे बाय करने का, क्योंकि ऐसे में फिर जब गिरावट होती है तो आपका पूरा का पूरा रिस्क यहाँ पे ओपन होता है। ठीक है, तो ये समझना ज़रूरी है और इसको समझ करके ही हम एक अच्छे ट्रेडर और एक अच्छे इन्वेस्टर बन सकते हैं। जल्दी से आखिरी स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं, हिंदुस्तान जिंक के ऊपर। हिंदुस्तान जिंक का अगर हम चार्ट देखें तो इसमें भी अगेन जैसा कि मैंने अदानी एंटरप्राइज में बोला था कि एज सच कोई पैटर्न हमें देखने को नहीं मिल रहा है, बट जिन लोगों को थोड़ा स्कैल्पिंग या उस तरह का ट्रेड पसंद आता है, जो मतलब बेसिकली स्विंग के अंदर स्कैल्पिंग यानी कंसोलिडेशन में जो प्रॉफिट करने की कोशिश करते हैं, तो वैसे अगर आप ट्रेड करते हो तो अगर आपको ये थोड़ा लोअर लेवल पे मिले तीन सौ तीन, तीन सौ पाँच, three hundred five, three hundred six के आसपास, तो थोड़ी सी बाइंग करने के लिए देख सकते हो। स्टॉप लॉस छोटा सा रख सकते हो 295 के आसपास, अगर उसको ब्रेक करे तो इमीडिएटली 2-3% का लॉस होगा, वो लेके निकल जाओ। बट अगर ऊपर जाना स्टार्ट करे तो 350, 360 के आसपास बिना ज़्यादा दिमाग लगाए प्रॉफिट भी बुक कर लो, क्योंकि फिर जब ये वापस नीचे आएगा तो एक या दो दिन में पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा और आपका पूरा प्रॉफिट खा जाएगा। तो 350 या 360 के जोन में जाए प्रॉफिट बुक कर लो बिना कुछ ज़्यादा दिमाग लगाए। एंड अगर लोअर लेवल पे आता है तो थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करो एंड जैसे ही ग्रीन कैंडल बनाता है वहाँ पे कंप्लीट बाइंग करके छोटा सा स्टॉप लॉस लगा करके बैठ जाओ। तो अगर उस तरीके से आप ट्रेड करना पसंद करते हो या वो आपकी स्ट्रैटेजी है तो हिंदुस्तान जिंक आपको पसंद आ सकता है। बट इसमें एक ही चीज़ याद रखना, इसमें लालच मत करना। जैसे आपका 350 या उसके जोन के ऊपर जाता है कम से कम 50% क्वांटिटी तो निकाल ही लेना, ठीक है। तो उस तरीके से अगर आप ट्रेड करना चाहो तो बहुत समय से इसमें सेम पैटर्न चल रहा है ऑलमोस्ट एक साल से, तो वो आप ट्रेड लेने के लिए देख सकते हो। आखिरी स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जो हालांकि मेटल इंडेक्स का एक मेजर प्लेयर नहीं है, बट अगेन मेटल के अंदर स्टॉक का बिजनेस मेटल के अंदर ही है, नेशनल एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम स्टॉक्स के अंदर अच्छा मोमेंटम चल रहा है। ऑलमोस्ट पिछले एक डेढ़ साल से काफ़ी अच्छा मोमेंटम चल रहा है। जब स्टील भी परफॉर्म नहीं कर रहा था तब भी एल्यूमिनियम ने परफॉर्म किया है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा दिख रहा है हमें इसके अंदर पॉसिबिलिटीज़। एंड अगर हम इसका एक रेजिस्टेंस देखें जो कि 128 का लेवल है, जहां से ये फिर से रिजेक्ट होकर के वापस नीचे आता हुआ दिखा, अगर ये हमें ट्रेंड लाइन के आसपास आता हुआ दिखता है 114 15 के आसपास, तो डेफिनेटली इसमें छोटा सा 107 8 का स्टॉप लॉस लगा करके बाइंग करने के लिए देख सकते हैं। एंड टारगेट हमें 130 एंड उसके बाद 140 50 के जोन में इजीली मिल जाएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जल्दी से एक बार मैं समराइज कर देता हूँ कि कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जिनको आप अपनी रेडार पर रख सकते हो, जो पर्सनली मुझे इस इंडेक्स में सबसे ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। पहला स्टॉक है Tata Steel, दूसरा है हिंदुस्तान हिंदुस्तान एल्यूमिनियम Hindalco. तो पहला Tata Steel, उसके बाद Hindalco, उसके बाद jindal steel and power, but ये बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है तो इसको हम नहीं रखेंगे फिलहाल के लिए। तो जो बेस्ट इस टाइम पे दिख रहे हैं Tata Steel, Hindalco, Hindustan zinc अगर आप कंसोलिडेशन वाली ट्रेडिंग प्रेफर करते हो, एंड नेशनल एल्यूमिनियम, ये चार स्टॉक्स को मैं सबसे ज़्यादा प्रेफर करूंगा इस तरह के मार्केट के अंदर। तो Tata Steel, Hindalco, हिंदुस्तान जिंक और नेशनल एल्यूमिनियम। आप मुझे जल्दी से चैट के अंदर बताओ कि इन चारों स्टॉक्स में से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा स्टॉक पसंद आया एंड आप खुद किसके अंदर बाइंग करने के बारे में सोच रहे हो। इसी के साथ अगर आपने पहले ध्यान ना दिया हो तो लाइक का बटन जल्दी से दबा देना, सब्सक्राइब कर दो चैनल को अगर पहली बार आए हो, एंड लाइक दबाते ही जो नंबर ऑफ लाइक्स आपको दिखते हैं वो आप कमेंट में डाल देना। जैसे 130, जैसे लाइक दबाते ही अगर आपको 131 लाइक्स दिखते हैं तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में 131 लिख देना। अगर हमारा 500 लाइक्स का टारगेट पूरा हो जाता है तो जितने भी लोगों ने कमेंट सेक्शन के अंदर लाइक का नंबर लिखा होगा उनके लिए हम कोशिश करेंगे कुछ लकी ड्रॉ या कुछ लकी कुछ स्पेशल करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो आज का वीडियो इतना ही था। I hope आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि वीडियो कैसा लगा, कोई फीडबैक हो तो वो ज़रूर दो, एंड लाइव सेशन से जुड़ते रहो इसी तरह, और एनालिसिस और नॉलेज जो है हम लाते रहेंगे। आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बना के रखो। Thank you.